चलिए बनाते हैं पानी पूरी के आलू और उसका चटपटा पानी। ऐसे बनाएँगे बाज़ार जैसे जैसे घर पे ही फ्रेश फ्रेश। चलिए फिर ये भी खा लेते हैं। हम्म। चलिए फिर रेसिपी पर आते हैं। ये ले लिया है मैंने फ्रेश फ्रेश धनिया।
थोड़ी।
थोड़ी डंडी लीजिएगा और डंडी में ही होता है असली स्वाद। और अब हम इसको मिक्सी जार में डाल देंगे। ये ले लिया है मैंने ताज़ा ताज़ा फ्रेश पुदीना और इसकी डंडियाँ अलग कर दी हैं। और अब ये भी हम इसमें ही डाल देंगे। पुदीना डालने से पानी का स्वाद ही कुछ और होगा। इसमें बढ़िया तीखा लाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ चार से पाँच हरी मिर्च। साथ ही में मैं डाल रही हूँ दो अदरक के टुकड़े। इन सब चीज़ों का फाइन पेस्ट बना लेंगे। देखिए अच्छे से इसका पेस्ट बन चुका है। अब हम डालेंगे इसमें आधा लीटर पानी। अब हम इस पानी को एक छन्नी से छान लेंगे ताकि ये दाने दाने से निकल जाए। आप ना भी छाने तो आपकी चॉइस है। इसमें जाएँगे चटपटे मसाले। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच काला नमक, जो कि बहुत ही ज़रूरी है, आप इसे ज़रूर डालें। और साथ ही इसमें डालेंगे आधा चम्मच सफ़ेद नमक। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जलजीरा। देखिए कितना अच्छा हरा भरा पानी है हमारा और ये बहुत ही टेस्टी है। और अब हमने एक नींबू को काट लिया है और अब हम इसमें नींबू का रस डालेंगे खटास के लिए। और अब हम इसे करेंगे मिक्स। और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। देखिए पानी हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब चलते हैं पानी पूरी के आलू बनाने। अब हमने लिए हैं कुछ बॉईल किए हुए आलू और अब हम इन्हें हाथों से ही फोड़ लेंगे। हमें मेसर से नहीं करना है, आलू तो पानी पूरी के थोड़े मोटे ही अच्छे लगते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच रेड चिली पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और एक हरी मिर्ची काट कर डाल देंगे और थोड़ी बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम लेंगे एक तवे या पैन में थोड़ा ऑयल, ये आलू इसमें ही डाल देंगे और अब हम इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे, अच्छे से थोड़ा पकने देंगे। रेडी है हमारे पानी पूरी के चटपटे आलू और उसका पानी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।